साल 2022 में जिन राज्यों में चुनाव होने हैं उन राज्यों में से एक है पंजाब। वही पंजाब जो पिछले कई महीनों से किसान आंदोलन की आग में झुलस रहा है और लगातार किसान जो हैं वो दिल्ली बॉर्डर पर डटे हुए हैं। बड़ा तबका है जो कि मोदी सरकार के उस फैसले से नाराज है और इसके बाद ही वहां पर जो सियासी हलचल है वो तेज हो गई है। बड़ी बात यह है कि जो दल पिछले कई साल तक गठबंधन में थे वो इन्हीं कानूनों को लेकर के अलग हुए, यानी कि हम बात कर रहे हैं वहां पर उस गठबंधन की जिसमें बीजेपी और शिरोमणि अकाली दल शामिल रहे हैं। लेकिन अब शिरोमणि अकाली दल ने बीजेपी का साथ छोड़ने के बाद नया साथी तलाश लिया है और अब 25 साल बाद वहां पर बसपा के साथ वो चुनावी गठबंधन का ऐलान कर चुकी है, जिसका बड़ा असर दिख सकता है। शिरोमणि अकाली दल यानी कि सीयद अब बहुजन समाजवादी पार्टी यानी कि बसपा के साथ मिलकर के आगामी विधानसभा चुनाव लड़ेगी। दोनों ही राजनीतिक दल पिछले कई दिनों से गठबंधन पर विचार कर रहे थे, जिसके बाद आज इस बात का ऐलान कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि दोनों दलों के बीच सीटों को लेकर के जो पेच फंसा हुआ था उसको सुलझाने के बाद आज एक पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें से पंजाब की 117 विधानसभा सीटों में से 20 सीटें बसपा के खाते में दी गई हैं। जबकि इसके पहले जो खबर सामने आई थी उसके मुताबिक बसपा 37 से 40 सीटों पर चुनाव लड़ने की मांग कर रही थी, लेकिन जो शिरोमणि अकाली दल है उसने बसपा को 20 सीटों पर राजी कर लिया है। बसपा के पंजाब प्रभारी रणधीर सिंह बेनीपाल ने बताया था कि बसपा की ओर से मांगी गई शिरोमणि अकाली दल अगर उस पर गौर करता है तो हम 2-4 सीटें छोड़ने को तैयार हैं, लेकिन आधे सीटें पर ही जो है बसपा वो मान गई है और उसने शिरोमणि अकाली दल के साथ जो है वहां पर गठबंधन किया है और अब वो चुनावी दंगल में कूद पड़ी है। गौरतलब है कि किसान आंदोलन के चलते शिरोमणि अकाली दल ने भाजपा से किनारा कर लिया, जिसके बाद उसे दूसरे दल से राजनीतिक गठबंधन पर विचार करना पड़ा। पंजाब में दलितों की आबादी करीब 33% है, जो कि एक बड़ा वोट बैंक है और शिरोमणि अकाली दल के प्रधान सुखबीर सिंह बादल ने चुनाव जीतने के बाद दलित समुदाय से डिप्टी सीएम बनाने का ऐलान पहले ही कर रखा है। जाहिर तौर पर इन दोनों समीकरणों को देखें तो वहां पर आने वाले वक्त में बीजेपी जहां हाशिए पर होगी, वहीं शिरोमणि अकाली दल सत्ता में जो सत्तासीन पार्टी कांग्रेस है उसको हटाने के लिए एक साथ गठबंधन करके मैदान में होगी। पंजाब की राजनीति दलितों के वोट बैंक के आसपास ही घूमती है, जिसके चलते भाजपा ने भी पंजाब से दलित सीएम बनाने का ऐलान कर रखा है। यही नहीं, हाल ही में कांग्रेस के बीच की कलह से भी कांग्रेस हाईकमान को शिकायत की गई कि सूबे में कांग्रेस सरकार दलितों की अनदेखी कर रही है। उधर बताया तो ये भी जा रहा है कि दलित वोट बैंक को लेकर के अकाली दल 117 विधानसभा सीटों का एक सर्वे भी करा रहा है। इस सर्वे में पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि, कि किस दलित नेता के साथ कितने समर्थक हैं। आम आदमी पार्टी भी जमीनी स्तर पर दलितों को अपने साथ जोड़ने में जुटी हुई है। कुल मिलाकर के सभी राजनीतिक दलों की नजर वहां के दलित वोट बैंक पर है। तो पंजाब की बात करें तो पंजाब कृषि प्रधान राज्य है।
जो पंजाबी समाज है उसका सबसे बड़ा राज्य। बड़ी बात यह कि वहां पर 117 विधानसभा की सीटें हैं और ये लगता है पाकिस्तान से, यानी कि पाकिस्तान से जो पूरा बॉर्डर है पंजाब का वो सटता है एक हिस्से में। वहां पर कांग्रेस जो है मौजूद, जो वर्तमान की बात करें तो वहां कांग्रेस जो है वो सत्ता में है और कांग्रेस को हटाने के लिए जो ShiromaniAkali दल है वो बसपा के साथ आकर के इस पूरे मुकाबले को अब इस बार जो है थोड़ा टफ फाइट देने की कोशिश कर रही है। हालांकि बीजेपी ने भी दलित सीएम बनाने का ऐलान करके एक कदम आगे चलने की कोशिश की है, क्योंकि बीजेपी के प्रति थोड़ी सी वहां पर एंटी इनकम्बेंसी है, नाराजगी है इस बात को लेकर के कि जिस तरीके का कृषि कानून लाया गया और जिस तरीके से अकाली दल ने बीजेपी का साथ छोड़ा, उसके बाद बीजेपी के पास वहां अपने दम पर बहुत कुछ करने को है नहीं। तो इस पूरी लड़ाई को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए केजरीवाल की आम आदमी पार्टी भी वहां पर पिछले विधानसभा चुनाव में चुनाव लड़ चुकी है और इस बार भी बड़ी तैयारी में है। देखना होगा कि विधानसभा चुनाव जब साल 2022 के फरवरी या मार्च में होंगे, जब यूपी में विधानसभा के चुनाव होंगे उसके साथ ही, तो वहां पर क्या चीज़ें निकल के सामने आती हैं। लेकिन बड़े राज्य हैं जहां पर जो है बड़ा सियासी उलटफेर दिख रहा है और 25 साल बाद जो है बसपा जो है वो साथ आई है ShiromaniAkali दल के साथ में, क्योंकि वहां पर 30% से ज़्यादा दलित वोट बैंक है और उसी पर जो है पूरी राजनीति इस वक्त की जो है वो केंद्रित है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।